नमस्कार दोस्तों, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारी वीडियो का विषय रहेगा श्री वैभव लक्ष्मी व्रत कथा और पूरन पूजा विधि। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बोलो लक्ष्मी माता की जय। दोस्तों, श्री वैभव लक्ष्मी का व्रत सब मनुष्यों को लक्ष्मी प्राप्ति के लिए जरूर करना चाहिए। दोस्तों, इस व्रत के करने से मनुष्य की हर इच्छा पूरी होती है, चाहे वो किसी भी प्रकार की हो। दोस्तों, व्रत कथा आरंभ करने से पहले की विधि। श्री यंत्र को सामने रखकर श्री यंत्र को नमस्कार करें। ऐसा बोलकर श्री यंत्र को नमस्कार करें। बाद में लक्ष्मी जी के पीछे दिए गए आठ स्वरूपों की छवियों को प्रणाम करें। धन लक्ष्मी, श्री गजलक्ष्मी, श्री अधिलक्ष्मी, श्री विजय लक्ष्मी, श्री ऐश्वर्य लक्ष्मी, श्री वीर लक्ष्मी, श्री धान्य लक्ष्मी, श्री संतान लक्ष्मी। बाद में नीचे दिए हुए लक्ष्मी स्तवन का पाठ करें। गहने की पूजा करते समय निम्न श्लोक का उच्चारण करें। या रक्तांबुज वासिनी विलासिनी चंडाशु तेजस्विनी, या रक्तारुधिरांबरा हरि सखी या श्री मनोल्हादिनी, या रत्नाकर मंथनाथ प्रगटिता विष्णो स्वया गेहिनी, सामा पातु मनोरमा भगवती लक्ष्मीश पद्मावती। लक्ष्मी स्तवन का हिंदी में अर्थ, जो लाल कमल के फूल में विराजमान है, जो अतुलनीय कांति वाली हैं, जो महान तेज वाली हैं, जो समस्त लाल वर्ण है, जिसके लाल वस्त्र पहने हैं, जो भगवान विष्णु की पत्नी हैं, जो महालक्ष्मी सबके मन को आनंद देती हैं, जो समुद्र मंथने के समय सागर से प्रकट हुई थी, जो विष्णु भगवान को प्रिय हैं, जो कमल में विराजित हैं व जो अतिशय पूजनीय हैं। हे लक्ष्मी माँ, आप मेरी रक्षा करें। व्रत रखने के नियम। माँ लक्ष्मी कहती हैं कि मेरे द्वारा अलंकृत प्राणी सबसे अधिक पूज्य होता है, किंतु निर्धन प्राणी भले ही शिव जी के समान ही क्यों ना हो, सर्वत्र तिरस्कृत तिरस्कृत का भागी होता है।
वैभव लक्ष्मी व्रत के कुछ नियम। इस व्रत को यदि नारी करे तो इसका फल अधिक मिलता है। यदि किसी कारणवश नारी यह व्रत नहीं कर सकती तो फिर पुरुष इस व्रत को कर सकते हैं। यदि विवाहित प्राणी हैं तो पति पत्नी दोनों मिलकर इस व्रत को रखें तो इससे माँ लक्ष्मी अति प्रसन्न होती हैं। व्रत रखने के लिए पहले अपने मन और विचारों को शुद्ध करें। किसी प्रकार का छल कपट पाप मन में ना आने दें। व्रत करते समय यह स्वार्थ मन में ना रखें कि मुझे धन प्राप्त करना है। यह सोचकर व्रत रखें कि मुझे माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना है। माँ लक्ष्मी के अनेक रूप हैं जो इस पुस्तक के आरंभ में ही चित्रों के रूप में दिखाए गए हैं, परंतु भक्तों की सुविधा के लिए श्री यंत्र को ही यदि आप प्रणाम करते हैं तो समझ लो माँ लक्ष्मी के हर स्वरूप को आपने प्रणाम कर लिया। श्री यंत्र भी इस पुस्तक के आरंभ में दिया गया है। माँ लक्ष्मी का व्रत शुक्रवार के दिन रखना चाहिए। यदि किसी कारणवश किसी शुक्रवार आप यह व्रत नहीं कर सकते तो इसके स्थान पर अगले शुक्रवार को यह व्रत करके माँ लक्ष्मी से क्षमा मांगे। व्रत पूजन के समय सोने की कोई चीज पूजा के लिए रखें। यदि घर में सोना ना हो तो इसके स्थान पर चांदी भी रखी जा सकती है। रजस्वला नारियां उन दिनों में शुक्रवार का व्रत छोड़ दें। माँ लक्ष्मी के लिए 21, 31 या 51 और फिर 101 व्रत अपनी श्रद्धा के अनुसार रख सकते हैं। व्रत संपूर्ण हो जाने पर सात कन्याओं को अच्छे से अच्छा भोजन लक्ष्मी पूजन करने के पश्चात खिलाएं। हर व्रत संपूर्ण होने पर इस कथा की 11, 21, 51 या अधिक पुस्तकें अपने मित्र संबंधियों को अवश्य बांटें। जय मां लक्ष्मी की कथा। एक बड़ा शहर था। इस शहर में ना जाने कितने लोग रहते थे। देश के कोने-कोने से रोजगार की तलाश में आए लोग जब इस शहर में आते थे तो उनके पास कुछ भी तो नहीं होता था। उसकी एकमात्र यही इच्छा रहती थी कि उनको किसी तरह से भी दो समय की रोटी मिल जाए, मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पाल लें, बस प्रभु के गुणगान गाएं। वैसे तो देखा जाए तो मानव की इच्छाओं की कोई सीमा नहीं होती। शुरू में वह यही सोचता है कि उसे दो समय की रोटी मिल जाए, प्रभु की यही सबसे बड़ी कृपा होगी। इसी के लिए वह मंदिरों में जाते हैं, तीर्थ यात्रा करते हैं और कथा सुनते हैं। और जब उन्हें दो समय की रोटी मिलने लगती है तो उनके मन में कुछ विचार उठने लगते हैं। वैसे उनकी आय बढ़े, उनके पास धन हो, रहने के लिए बढ़िया मकान हो, पहनने के लिए अच्छे कपड़े हो, सवारी के लिए कार या स्कूटर की हो।
रोटी मिलने के बाद उनकी लालसा बढ़ती जाती है। किसी ने ठीक ही कहा है, भूख की एक सीमा है जिसे खाना खाते ही पूरा कर लिया जाता है, परंतु लालसा की तो कोई सीमा ही नहीं। मानव जीवन की भी एक सीमा है। लाखों करोड़ों के सपने, सुख शांति और मौज मस्ती की आशाओं की लालसा करने वाला इंसान यह भूल जाता है कि यह द्वार उसे मृत्यु की ओर लिए जा रहा है। मानव जीवन इतना बड़ा कहाँ है जिस पर हम भविष्य का इतना बड़ा बोझ लाद देते हैं। हम काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार में अंधे होकर उस प्रभु, उस महाशक्ति को भी भूल जाते हैं जिसने इस संसार को जन्म दिया है। जो जीवन देता है वही मृत्यु भी देता है। कलयुग में तो ऐसा ही होता है। पाप की परछाइयाँ लंबी और गहरी होना शुरू हो जाती हैं। धर्म व्यापार बन जाता है, अधर्मी खूब फलते फूलते हैं। इसी शहर में एक मोहल्ले में राधा और गोपाल पति पत्नी के रूप में रहते थे। का छोटा सा घर था, यानी घर के नाम पर एक कमरा था। उसी में रसोई, उसी में सोना, उसी में खाना पीना, यही था उनका घर। गोपाल किसी मिल में नौकरी करता था। राधा घर का सारा काम काज करती थी। उसने अपने छोटे से घर को भी इतना साफ सुथरा व सजा रखा था कि मोहल्ले की औरतें अक्सर कहती थी, घर की सफाई रखना तो कोई हमारी राधा बहन से सीखे। यह बात तो राधा भी जानती थी कि इस शहर में अच्छे लोग कम और बुरे अधिक हैं। उसी के अड़ोस पड़ोस में कुछ औरतें ऐसी थी कि जो दिन भर एक दूसरे की चुगलियां करती थी। दूसरों के घर में झांक कर उनकी बुराइयां ढूंढना तो उनका सबसे पहला काम था। अपने घर की भले ही उनको कोई खबर ना हो, मगर पूरे मोहल्ले की खबर तो उनके पास यूं रहती थी जैसे मोहल्ले की डायरी लिखने का काम प्रभु ने उन्हें सौंप दिया हो। राधा को उनकी यह बातें पसंद नहीं थी। पहले तो उसे घर के कामकाज से ही समय नहीं मिल पाता था। दूसरा, पति की सेवा करना उसका धर्म था। पति की लंबी आयु और उन्नति के लिए ईश्वर की उपासना करती। हर मंगलवार को महावीर जी का व्रत अपने पति की चिर आयु के लिए रखती। मोहल्ले की चुगलखोर औरतों को राधा की अच्छी आदतें कैसे पसंद आ सकती थी। वे तो यह कहने लगी कि राधा में बड़ी अकड़ है जो किसी से बात करना पसंद नहीं करती, शायद इसलिए ना कि वह बड़ी सुंदर है। उसे अपनी सुंदरता पर बड़ा गर्व है। उसे यह नहीं पता कि जिस मोहल्ले में रहते हैं वहां सबसे मित्रता करते हैं, उसके साथ मिलकर बैठते हैं। यदि वह भी किसी के पास दुख सुख बांटने नहीं जाएगी तो कल को उसके पास कौन आएगा।
इन सब की बड़ी बहन राम भजनी थी, जो पूरे मोहल्ले को अपनी अंगुलियों पर नचाती थी। बहन राम भजनी ने अपने ही एक कीर्तन मंडली बना रखी थी, जो घर घर में जाकर कीर्तन करती थी। राधा को ऐसी औरतें बिल्कुल पसंद नहीं थी जो कीर्तन करते समय भी एक दूसरे की चुगलियां करती थी। यही कारण था कि राधा ने कई बार उनको टोकते हुए कह ही दिया था, देखो बहन राम भजनी, वैसे तो आपका नाम है भजनी, मैं आपके हाथ जोड़कर प्रार्थना करती हूँ कि पूजा एवं कीर्तन करते समय किसी की चुगली मत किया करो। किसी की बुराई करने से तो अच्छा है आप उस समय में प्रभु का नाम लें, इससे आपका जीवन भी सफल होगा और बुराई से भी बच जाओगी। राधा की इतनी बात सुनते ही राम भजनी को क्रोध आ गया। क्रोध के मारे उसके चेहरे का रंग लाल हो गया। वह कड़क कर बोली, ओ कल की छोकरी, क्या तू मुझे बताएगी मुझे क्या करना है? अभी शहर में आए दो साल हुए हैं, गांव का गोबर अभी हाथों से उतरा नहीं और हम शहर वालों को अकल सिखाने लगी है, गंवार कहीं की। देखो बहन, मैं गंवार हूँ या कुछ और, मैं प्रभु भक्ति में पूरा विश्वास रखती हूँ। मैं यह अच्छी तरह जानती हूँ कि भक्ति में ही शक्ति है। भक्ति ढोलकियाँ चिमटे बजाने से नहीं होती, बल्कि सत्य के पथ पर चलने से होती है। ईश्वर का यही सिद्धांत है, यही शिक्षा है कि किसी का बुरा मत करो। मैं तो हर जीव आत्मा में रहता हूँ, तुम मेरी तलाश में क्यों भटक रहे हो? यदि तुम सत्य और विश्वास का सहारा लेकर अपनी आत्मा में मुझे तलाश करोगे तो मैं तुम्हें अवश्य मिलूंगा। इस बात को सुनकर वह राम भजनी और उसकी साथी सब मिलकर राधा का मजाक उड़ाने लगी। राधा जानती थी ये लोग पाप करने वाले हैं, इनकी पूजा तो केवल ढोंग है, दिखावा है, इनके मन काले हैं, खोटे हैं, इनसे अधिक बोलने का कोई लाभ नहीं। इनकी कीर्तन मंडली खूब धन कमा लेती हैं, ईश्वर के नाम पर व्यापार, दुर्गा के नाम पर लूट, छी छी छी, घिन होने लगती थी राधा को इन सबसे। उसने अपने घर में पूजा पाठ करना शुरू कर दिया, इन लोगों से दूर रहने लगी। इधर गोपाल बुरी संगत में पड़कर शराब पीने लगा, जुआ खेलने लगा। गांव से आया सीधा सीधा गोपाल शहर के साथियों में ऐसा फंसा कि बुरी आदतें लग गई। शुरू शुरू में उसने अपने आप को बहुत बचाने का प्रयास किया, लेकिन जब चारों ओर आग लगी हो वह कब तक बच सकता था। एक मजदूर का वेतन ही कितना होता है, सारा महीना मेहनत करने पर जो कुछ उन्हें मिलता था उससे घर की दो समय की रोटी ही चल सकती हो।
मकान का किराया, दुनियादारी, कपड़े लत्ते, यह सब कुछ उस वेतन से ही तो चलता था। लेकिन जब इस वेतन से शराब पी जाए, चरस गांजा पिया जाए, जुआ खेला जाए तो घर कैसे चलेगा? राधा बेचारी बहुत दुखी हो गई, अंदर ही अंदर घुलने लगी। पति को मना करती तो उल्टी उसे मार पड़ती, गालियां सुनने को मिलती। घर में आकर वह इतना हो हल्ला करता कि लोगों को उनका मजाक उड़ाने का मौका मिलता। वह अंदर ही अंदर टूटने लगी, हर समय उदास रहने लगी। अपने मन की आग को शांत करने के लिए आंसू बहाती रहती। इस परदेश में उसका कौन था जो उसे सहारा देता? वह तो अकेली पड़ गई। आ जाकर उसे प्रभु का ही आसरा था। माँ दुर्गा ही उसे सहारा देगी। माँ लक्ष्मी तो इस घर से रूठ चुकी थी। गोपाल ने घर के बर्तन तक बेच डाले थे। इतने बड़े संकट में भी उसने प्रभु का विश्वास नहीं छोड़ा, माँ दुर्गा की उपासना नहीं छोड़ी। उसे पूर्ण विश्वास था कि एक दिन माँ उसके सारे संकट दूर करेंगी। एक दिन जब घर में खाने को कुछ नहीं बचा था, वह दो दिन से भूखी थी। जिस दुकान के खाने पीने का सामान उधार मिलता था, उसने इसलिए उधार देने से मना कर दिया क्योंकि उसके पिछले रुपये ही नहीं दिए गए थे। इस युग में तो जिसके पास लक्ष्मी नहीं वह भूखा मर जाएगा। राधा माँ लक्ष्मी के चित्र के आगे हाथ जोड़े बैठी रो रही थी। माँ ने उसकी आंखों से टपकते आंसू देखे, उसके हृदय के दुख जान लिए थे। राधा रोए जा रही थी, साथ वह माँ लक्ष्मी का पूजन भी कर रही थी। माँ लक्ष्मी मुझे बचा लो, माँ मुझे बचा लो, देखो मेरे घर की क्या हालत हो गई। मैं दो दिन से भूखी हूँ, मेरा पति बिगड़ चुका है। घर में लक्ष्मी जी आप बैठी हैं, परंतु आपका दूसरा स्वरूप जो इस संसार में माया का है वह इस घर में नहीं है, उसके बिना जीवन नहीं है। माँ मुझे बचा लो, माँ मुझे बचा लो, माँ शक्ति दो, शक्ति दो माँ, माँ लक्ष्मी कृपा करो, इस घर को बचा लो माँ। अब आप ही मेरा अंतिम सहारा हो, अंतिम आसरा हो। तुमने मुझे ना बचाया तो मैं तुम्हारे चरणों में जान दे दूंगी। अब तो मेरा यह अंतिम निर्णय है। यह कहती हुई राधा माँ लक्ष्मी के चित्र के आगे गिर गई। उसी समय घंटियां बजने लगी, शंख की आवाज आने लगी। राधा के उदास चेहरे पर अपने आप खुशी की लहर दौड़ गई। तभी उसके कानों में आवाज आई, बेटी राधा, तुम्हारी आराधना सफल हो गई। तुमने इतने बड़े संकट में भी मुझ पर से विश्वास नहीं छोड़ा, अपनी श्रद्धा में कमी नहीं आने दी, इसलिए मैं तुम पर बहुत प्रसन्न हूँ।
राधा, एक तो तू पतिव्रता धर्म में पूरी उतरी है, अपने पति की सेवा में कोई कमी नहीं रखी। दूसरा, तूने मुझ पर से विश्वास नहीं छोड़ा। यह सब तेरी अग्नि परीक्षा ही थी जिसमें तू पूरी उतरी है। हे जगत माता, मैंने आपसे आज तक कुछ नहीं मांगा, परंतु आज मैं मजबूर हो गई हूँ माँ। आज पहली बार आपसे इस घर की खुशियाँ मांग रही हूँ। माँ, मुझे धनवान बनने की कोई लालसा नहीं, मुझे तो जीने के लिए धन की जरूरत है जिससे हम खाना खा सकें। मेरे बिगड़े हुए पति को सुधार दो माँ। जाओ बेटी, अपने को संभालो, मैं तुम्हारी मनोकामना पूरी करने के लिए द्वार खोल रही हूँ। उठो, अपने घर के द्वार खोलो। राधा के अंदर ना जाने कहाँ से अनजानी शक्ति आ गई थी। वह माँ लक्ष्मी के चरणों से उठकर अपने घर के द्वार की ओर गई तो सामने ही एक तिलकधारी ब्राह्मण को खड़े पाया। देखो बेटी, मैं माँ लक्ष्मी जी के मंदिर का पुजारी हूँ। माँ के आशीर्वाद से यह दो बोरी आटा और साथ में दालें और घी, यह सब खाने की सामग्री घर पहुंचाने के आदेश हुए हैं। आप धन्य हैं महाराज, आप धन्य हैं। माँ लक्ष्मी के पुजारी होने के नाते मैं आपके चरण छूती हूँ महाराज, और आपसे प्रार्थना करती हूँ कि मुझे यह संकट से निकालने का उपाय भी बताओ। देखो बेटी, इस माया रूप संसार में सुख प्राप्त करने के लिए अपने मन को शुद्ध और आत्मा को पवित्र रखना पड़ता है। माया जी को तिजोरियों में बंद रखने वाले पापी होते हैं। यदि तुम अपने मन की शांति और ग्रह गृहस्थी चलाने के लिए लक्ष्मी जी को प्राप्त करना चाहती हो तो लक्ष्मी माँ का व्रत करो। इस व्रत के करने से आपकी हर मनोकामना पूरी होगी, तुम्हारे सारे संकट दूर हो जाएंगे। लेकिन पुजारी जी, मुझे इस व्रत की विधि तो बता दो। मैं तो माँ की उपासना बचपन से ही कर रही हूँ, पर व्रत की विधि मुझे नहीं पता। देखो बेटी, लक्ष्मी जी का यह व्रत बहुत सरल है। इसे वैभव लक्ष्मी व्रत कहा जाता है। जो प्राणी सच्चे मन से इस व्रत को कर लेता है उसकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। उसे हर प्रकार के सुख संपत्ति प्राप्त होते हैं। इस व्रत को विधि पूर्वक करने से ही इसका फल मिलता है। जो लोग इस व्रत को विधि पूर्वक नहीं करते उन्हें कोई फल नहीं मिलता, बल्कि वे अपने मन की शांति खो बैठते हैं।
कई पाखंडी और धोखेबाज यह कहते फिरते हैं कि सोने के गहने की हल्दी कुमकुम से पूजा करो, बस व्रत हो गया, परंतु ऐसा नहीं है। कोई भी व्रत जब तक अपनी विधि अनुसार नहीं किया जाता उसका फल शून्य ही होता है। यह सब मुझे अपने आप पर निर्भर करता है। वैसे घर में यदि सोना है तो व्रत रखकर उसकी उपासना जरूर करें। माँ लक्ष्मी जी का व्रत शुक्रवार को रखना चाहिए। सुबह उठकर नहा धोकर साफ सुथरे कपड़े पहने और दिन भर माँ का पूजन करें। हर समय मुंह से यही शब्द निकालें, जय लक्ष्मी माँ, जय लक्ष्मी माँ। शाम के समय पूर्व दिशा की ओर मुंह करके आसन पर बैठें और माँ लक्ष्मी की मूर्ति या चित्र स्थान पर रखकर उसके आगे चावलों की ढेरी लगाएं। एक खुली प्लेट में सोने के जेवर रखें। यदि सोने के जेवर ना हो तो चांदी के जेवर रखें। माँ लक्ष्मी के चरणों में गुलाब के सुर्ख फूल अर्पण करके धूप के साथ साथ देसी घी की जोत लगाएं। वैसे तो माँ लक्ष्मी के अनेक रूप हैं, परंतु इन सब की नींव श्री यंत्र है। जो माँ के भगत श्री यंत्र के दर्शन कर लिए, समझ लो उन्होंने माँ के हर रूप के दर्शन कर लिए। इसलिए माँ पूजन के समय श्री यंत्र को मत भूलें। सबसे पहले प्लेट में रखें जेवर को हल्दी का टीका लगाकर पांच बार बोलें, जय माँ वैभव लक्ष्मी, जय माँ वैभव लक्ष्मी, हमारी खाली झोली भर दो, हमारी खाली झोली भर दो। इसके पश्चात घी, आटे और चीनी को भून कर बनाया गया प्रसाद, जिसमें केले के टुकड़े काटे हों, माँ लक्ष्मी को आरती करके उस प्रसाद को लोगों में बांट दें। बांटते समय भी आपकी जुबान पर माता लक्ष्मी की जय जरूर रहनी चाहिए। यह व्रत निरंतर 21 या 51 रखे जा सकते हैं। सूर्यास्त होने के बाद माँ की उपासना करके जब प्रसाद बांट लें तो आप भी भोजन ग्रहण कर सकते हैं। माँ के आगे पड़े चावलों को पक्षियों को डाल दें। व्रत रखने वाले हर भगत के लिए यह जरूरी है कि वह श्री वैभव लक्ष्मी व्रत की कथा का पाठ करें और लोगों को भी सुनाएं। इससे और अधिक पुण्य मिलता है। यह सारे व्रत जब विधि पूर्वक पूरे हो जाएं तो इसके फलस्वरूप प्राणी की हर इच्छा पूरी हो जाती है। माँ लक्ष्मी स्वयं उनका कल्याण करती हैं। उनके घर में सुख ही सुख मिलते हैं। धन तो आता ही है, पर जिसके घर में संतान हो उसके लिए यह व्रत वरदान से कम नहीं। जब व्रत संपूर्ण हो रहे हों, अर्थात इक्कीसवां या इक्यावनवां व्रत जब रखें, तो उस दिन सात छोटी बच्चियों को घर बुलाकर उन्हें उनका मनपसंद भोजन खिलाएं। फिर कन्या को चांदी का अथवा गिलट का एक एक सिक्का दक्षिणा में दें। उसी दिन माँ लक्ष्मी की श्री वैभव लक्ष्मी व्रत कथा की एक सौ एक या इक्यावन प्रतियां माँ के भक्तों को अपने हाथों से बांटें। यदि इतनी प्रतियां की शक्ति ना हो तो ग्यारह तो अवश्य बांटनी चाहिए। माँ की प्रतिमा के आगे बैठकर दोनों हाथ जोड़कर उनसे प्रार्थना करते हुए कहें, हे माँ लक्ष्मी, आपकी और प्रभु की कृपा से मैंने आपके व्रत विधि पूर्वक पूरे कर लिए हैं, इसलिए हे माँ आप हमारी इच्छा पूरी करो, हमारी मनोकामना पूरी कर दो माँ, हमें सदा सुखी रखना, हमारे परिवार को सुख देना माँ। बस बेटी, यह हर प्राणी के लिए कल्याण मार्ग है। तुम भी श्री वैभव लक्ष्मी व्रत करो, तुम्हारा पति भी ठीक हो जाएगा और तुम्हें धन भी मिलेगा, तुम सदा कष्ट मुक्त रहोगी। यह कहते हुए पुजारी जी तो चले गए। राधा ने आटे की बोरियां पड़ोसन की सहायता से अंदर रखवा दी, दालों को भी अंदर रखा। माँ लक्ष्मी की उपासना तो कर ही रही थी, परंतु विधि अनुसार नहीं कर पाती थी। आज माँ लक्ष्मी ने उसकी हालत देखकर जो उसकी सहायता की, उसे वह कैसे भूल सकेगी। सहसा उसे ध्यान आया, कल ही शुक्रवार है, मैं कल से ही माँ लक्ष्मी के इक्कीस व्रत आरंभ करूंगी। दूसरे ही दिन से राधा ने शुक्रवार की व्रत कथा आरंभ कर दी और साथ ही माँ का व्रत रखा। सारा दिन माँ की आरती करती रहती। फिर उसने रात्रि के समय श्री वैभव लक्ष्मी व्रत कथा का पाठ करके घर आए पति के चरण छूकर उसे प्रसाद खिलाया तो उसके पति ने उसे प्यार से सीने से लगाकर कहा, मेरी राधा, तुम तो सचमुच देवी ही लग रही हो। मैं ही पापी था जो आज तक देवता ना बनकर राक्षस बना रहा, लेकिन आज मेरी आंखें खुल गई। अब मुझे अपनी भूल का एहसास हो रहा है और मैं आज लक्ष्मी माँ के चरणों में बैठकर प्रतिज्ञा करता हूँ कि मैं कभी भी शराब नहीं पीऊँगा, ना कभी जुआ खेलूंगा, ना ही गंदे और बुरे लोगों की संगत में बैठूंगा। मैं तुम्हें कभी दुख नहीं दूंगा। मेरे देवता, मेरे प्राणनाथ, माँ लक्ष्मी की कृपा से आप सुधर गए तो मुझे संसार के खजाने मिल गए। आज मैं कितनी खुश हूँ। माँ ने मेरा उजड़ा घर बसा दिया, मेरा सुहाग मुझे मिल गया। अब मैं इक्कीस व्रत पूर्ण करके श्री वैभव लक्ष्मी व्रत कथा की इक्यावन प्रतियां लक्ष्मी भक्तों को बांटूंगी ताकि उनका भी मेरे ही भांति कल्याण हो जाए। गोपाल ने अपनी पत्नी का हाथ पकड़कर उसे चूमते हुए कहा, देखो राधा, जिस माँ लक्ष्मी ने मुझे पाप के संसार से निकाल दिया है, मैं भी उनके इक्कीस व्रत रखूंगा, सदा घर में उनकी पूजा करता रहूंगा। राधा ने अपने पति के चरणों में अपना सिर रखते हुए कहा, मेरे देवता, आज मैं बहुत प्रसन्न हूँ, बहुत ही प्रसन्न। माँ लक्ष्मी की कृपा से मुझे आज नया जीवन मिला। बोलो लक्ष्मी माता की जय। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद। जय लक्ष्मी माता मैया, जय लक्ष्मी माता, तुमको निश दिन सेवत, तुमको निश दिन सेवत, हर विष्णु विधाता। जय लक्ष्मी माता। ब्रह्मानी रुद्रानी कमला तू ही माता, मैया कमला तू ही माता। सूर्य चंद्रमा ध्यावत, सूर्य चंद्रमा ध्यावत, नारद ऋषि गाता। जय लक्ष्मी माता। दुर्गा रूप निरंजन, सुख संपत्ति दाता, मैया सुख संपत्ति दाता। जो कोई तुमको ध्यावत, जो कोई तुमको ध्यावत, रिद्धि सिद्धि पाता। जय लक्ष्मी माता। तू ही पाताल बसंती, तू ही शुभ दाता, मैया तू ही शुभ दाता। करम प्रभाव प्रकाशक, करम प्रभाव प्रकाशक, नगनिधि के त्राता। जय लक्ष्मी माता। जिस घर थारो वासा, ताही में गुण आता, मैया ताही में गुण आता। कर सके कोई कर ले, मन नहीं घबराता। जय लक्ष्मी माता। तुम बिन यज्ञ न होवे, वस्त्र न कोई पाता, मैया वस्त्र न कोई पाता। खान पान का वैभव, खान पान का वैभव, तुम बिन नहीं आता। जय लक्ष्मी माता। शुभ गुण सुंदर मुक्ता, क्षीर निधि जाता, मैया क्षीर निधि जाता। रतन चतुर दिश तो को कोई नहीं पाता। जय लक्ष्मी माता। श्री लक्ष्मी जी की आरती जो कोई नर गाता, मैया प्रेम सहित गाता। उरे उमंग अति उपजे, पाप उतर जाता। जय लक्ष्मी माता। स्थिर चर जगत रजाए, शुभ कर्म कर लाता। राम प्रताप मैया की, राम प्रताप मैया की, शुभ दृष्टि चाहता। जय लक्ष्मी माता, मैया जय लक्ष्मी माता। तुमको निश दिन सेवत, तुमको निश दिन सेवत, हर विष्णु विधाता। जय लक्ष्मी माता।